गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं आपको Question Paper बता रहा हूँ फिफ्थ क्लास का EVS का। यह बोर्ड का Question Paper है जो 2019 में आया हुआ था। कुछ इसमें इंस्ट्रक्शन दी गई होती हैं जो आपको ध्यान में रखनी होती है Question Paper करने से पहले। प्रश्नों के उत्तर देते समय जो प्रश्न संख्या प्रश्न पत्र पर दिखाई गई होती है उसको आपने लिखना होता है। उत्तर पुस्तिका के बीच में खाली पन्ना या पन्ने नहीं छोड़ने चाहिए। सभी प्रश्न अटेम्प्ट करने की कोशिश करनी चाहिए। पहला क्वेश्चन है बहुविकल्पीय प्रश्न, multiple choice questions. Which bird has eyes in the front instead of left right? किस पक्षी की आँखें सामने की तरफ होती हैं? सही आंसर है उल्लू, आउल। नेक्स्ट है, खाना बनाने से पहले निम्नलिखित किस दाल को भिगोया जाता है? Your right answer is rajma, option number two. Next है, अल बिरूनी ने भारत में आकर किसके बारे में लिखा? अल बिरूनी मोहम्मद गजनवी के साथ भारत में आया और उसने भारत की संस्कृति के बारे में लिखा, यहाँ के रीति रिवाज, धर्म और धर्म ग्रंथों को उसने पढ़ा और उसके बारे में लिखा। तो इन ऑप्शंस में नदियाँ हो सकती हैं क्योंकि नदियों में, जैसा कि हम जानते हैं कि नदियों को भारत में पूजा जाता है और धर्म से जोड़ा गया है, तो उन्होंने नदियों के बारे में लिखा गया है। यह आंसर हो सकता है मे बी। नेक्स्ट है, बचेंद्री पाल के को माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने के लिए कब चुना गया? राइट आंसर इज 1984।
नेक्स्ट है, Golconda Fort is comprised of how many palaces? Your right answer is three. Three places and three palaces. Option number three इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, एक पश्मीना शॉल में कितने स्वेटरों के बराबर गर्मी होती है? पश्मीना शॉल कश्मीरी जो शॉल होता है जो हाथों से बनाया जाता है, उसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। तो यह बहुत ही गर्म होता है, तो इसमें ऑप्शन टू छ सही आंसर है। नेक्स्ट है, जासमा के घर को बनाने में किस चीज़ का इस्तेमाल नहीं हुआ? Which of the following items was not used to make Jasma's house? Your right answer is two, option number two cement. हम सभी को हर तरह का काम करना चाहिए, यह सोच किनकी थी? महात्मा गांधी, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, इनमें से जंगलों में क्या नहीं होता? What is not found in forests among these? तो जंगलों में दुकानें नहीं होती है। So option, option number three. Next है, हमें कहाँ पर नहीं खेलना चाहिए? Where we should not play. Your right answer is option number one, सड़क, रोड जिसे कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही या गलत, ट्रू एंड फॉल्स आपने चूज करना है, कौन सी ऑप्शन सही है और कौन सी गलत है। क है, सभी सांप जहरीले होते हैं, all snakes are poisonous. This is false या गलत है, सभी सांप जहरीले नहीं होते हैं। नेक्स्ट है ऑप्शन ख, सरकार ने कानून बना दिया है कि न तो कोई जंगली जानवरों को पकड़ सकता है और न ही अपने पास रख सकता है। The government has made a law that one can neither capture nor keep a wild animal. Your option is true. Next is, नींबू के रस की कुछ बूंदों से नींबू के स्वाद का पता चल जाता है। One can understand the taste of lemon from tasting a few drops of lemon juice.
This is true. हमें पता चल जाता है कि नींबू की कुछ बूंदों से कि यह नींबू का रस है, तो यह सही है, इसलिए यह ऑप्शन ट्रू है। नेक्स्ट is Manali मैदानी इलाका है। Manali is a plain region. This is false. Manali is hilly area. Next is Mini ने चाय को फूंक मार मार कर जल्दी से ठंडा किया। Mini cooled the tea quickly by blowing air on to it. This is true. We can quickly blowing air to cool tea. Next is team में रहते हुए भी हमें सिर्फ अपने लिए खेलना चाहिए। When working in a team we must perform for self. This is false because we as a part of team we should play for together for as a team. हमें टीम की तरह सबके लिए खेलना चाहिए। लड़के लड़कियों के खेलों में अंतर नहीं करना चाहिए। There should not be any difference between sports for boys and girls. This is true. We should not difference between boys and girls game. Next, सन 1940 में गुजरात में सूत की कताई और बुनाई घर में ही चरखों और करघों पर की जाती थी। This is true. The spinning and weaving weaving of threads was done on spinning wheels and looms at homes in Gujarat in year 1940. This is true. Next is हमें चलती बस से उतरना चाहिए। We should get down from a moving bus. This is false because this could be dangerous. This can be dangerous for us to get down from a moving bus. यह इसलिए यह ऑप्शन गलत है। नेक्स्ट, चलती गाड़ी में गाने लगाने चाहिए। This is optional question, so this is false. हमें चलती गाड़ी में गाने नहीं लगाने चाहिए। We should not play songs in a moving wheel.
Loud music should not play moving wheel while driving vehicles. Next question, निम्नलिखित का मिलान करें। इनको आपने सही मिलान करना है। नींबू खट्टा होता है, आम मीठा, हरा धनिया गीले कपड़े में लपेट कर रखते हैं, काली मिर्च मसाले के रूप में उपयोग करते हैं और मुकादम एक ऐसा आदमी होता है जो कर्ज वसूलना जिसका काम होता है। मैच द फॉलोइंग इसी क्वेश्चन को इंग्लिश में पूछा गया है। Lemon sour, mango sweet, green coriander is kept wrapped in a wet cloth, black pepper used as spice, Mukadam collects debt. इस तरह से इनको मिलान करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थान भरें, fill in the blanks. Sloth dash घंटे सोते हैं, बीस घंटे सोते हैं। स्लॉथ एक लेजी एनिमल है जो ज़्यादा समय में सोया रहता है। A sloth sleeps for twenty hours. Next है ख, कालबेलिया नाच में डैश जैसी मुद्राएँ होती हैं। कालबेलिया नाच गुजरात का नृत्य है जो जिसमें सरपेंट की तरह, सांपों की तरह मुद्राएँ की जाती हैं। ख, बीजों को अंकुरित होने के लिए हवा और डैश की आवश्यकता होती है। और इंग्लिश में इसे पूछा गया है, सीड्स रिक्वायर वाटर एंड, यहाँ पर ऊपर हवा लिखा है और नीचे वाटर लिखा है। हवा के लिए एयर होता है, air and water for germination of seeds. Water, oxygen and proper temperature इसमें आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट है घ, प्लास्टिक की खाली बोतल पानी में क्या करेगी, तैरेगी। इसको हम इंग्लिश में इस तरह से लिख सकते हैं, an empty plastic water bottle floated in water.
The malaria is caused by biting of malaria किस चीज़ के काटने से होता है? मादा मच्छर के काटने से, जिसको फीमेल एनोफिल्स मॉस्किटोज कहते हैं। च डैश को दिसंबर 1902 में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला। Ronald Ross received Nobel Prize in the field of medicine in December 1902। छ माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई डैश मीटर है। The height of Mount Everest is 8848.86 metres. इसका राइट आंसर है। जो सुनीता विलियम पृथ्वी से 360 किलोमीटर दूर स्पेसशिप में गई थी। 360 इस ऑप्शन आएगा ब्लैंक्स में। Sunita Williams travelled 360 kilometres away from Earth in a spacecraft, spaceship, sorry, spaceship. 360 kilometre इसमें आएगा। नेक्स्ट है झ सूर्यमणि का एक और साथी था, उसका नाम था Mirchi. Suryamani had another friend named Mirchi. Polio जैसी बीमारियाँ बीजाणु से फैलती हैं, डैश से नहीं होती हैं। Diseases like polio are caused by bacteria and not by mosquitoes. Next question है क्वेश्चन नंबर फाइव में answer the following questions in brief. इन सब के आंसर आपने विस्तार से देने हैं। किन किन मौक़ों पर तुम्हारी सूंघने की शक्ति तुम्हारे काम आती है? In what all situations is your sense of smell useful. तो इसमें आपने लिखना है कि आपकी सूंघने की शक्ति कब कब काम आती है। You can smell fragrance of flower and bad smell of garbage. This like this you can answer this question. अगला क्वेश्चन है ख तुम्हारे घर में कच्चे व पके हुए आम से क्या-क्या बनते हैं? What items are prepared from ripe and unripe mangoes in your home. तो आपने लिखना है इसमें कि आपके घर में किस किस तरह की चीज़ें आम से बनाई जाती हैं, कच्चे और पक्के आमों से। नेक्स्ट है ग, मच्छरों के काटने से कौन कौन सी बीमारियाँ होती हैं? What diseases are caused by biting of mosquitoes? Dengue, malaria, filaria, chikungunya, ये सब बीमारियाँ मच्छरों के काटने से फैलती हैं। घ, पहाड़ों पर चढ़ने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है? What items are required for mountain climbing? इसका आंसर आप इस तरह से दे सकते हैं कि items are required for mountain climbing are rope, water water, hook and food, first treatment box. इस तरह से आप इसका आंसर कर सकते हैं। नेक्स्ट है, तुम्हारे दादा दादी के समय में किन किस किस तरह के बर्तनों का इस्तेमाल होता था? नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर विस्तार से दें। Answer the following questions in detail. क, बीज किस तरह से बिखरते हैं? किन्हीं दो तरीकों के बारे में अपने शब्दों में लिखें। Answer the following questions in detail. What are the different ways in which seeds spread? Write about any two methods in your own words. अपने शब्दों में लिखना है तो आप लिख सकते हैं seeds are spread by animals and birds take them one place to another and by air. ख, चाय बनाने के लिए तुम पानी में कौन-कौन सी चीज़ें डालते हो? पानी में क्या-क्या घुल जाता है? What ingredients are put in water while making tea and which of those ingredients get dissolved in water? तो इसमें आपने आइटम्स लिखनी है जो चाय बनाने में यूज़ की जाती है, like sugar, water, green tea, ginger etcetera. And you have to write things which are ingredients जो घुल जाती है पानी में, उनको लिखना है। उनमें आएगा शुगर, मिल्क एटसेट्रा। ख, मलेरिया होने पर क्या-क्या तकलीफें होती है? What are the symptoms of the malaria diseases? इसमें आपने सिम्टम्स लिखने हैं। घ, भारत में तेल के भंडार किस किस राज्य में हैं? पेट्रोल और डीजल का इस्तेमाल सोच समझकर क्यों करना चाहिए? नेक्स्ट है ड, भूकंप के समय जब लोगों के घर नहीं रहे तब लोगों को किस किस तरह की राहत की ज़रूरत पड़ी होगी? In an earthquake diseases disaster when homes of people are destroyed then what items are required for survival? They need food, medicine, etc. Seven, मृत सागर के बारे में विस्तार से लिखे। Write about Dead Sea in detail. Next, सड़क पार करते समय क्या-क्या करें और क्या ना करें? What should and should not be done while crossing the road. Nine, भूकंप के समय किन किन बातों का ध्यान रखना है, रखना चाहिए? What things should be considered at the time of an earthquake. Tenth question है पैराग्राफ टाइप। एंड इलेवेंथ, यातायात बत्तियों के रंग में रंग भरें और रिक्त स्थान भरें। Colour the traffic signs and fill in the blanks. Red stop का साइन है, येलो कॉशन और slow down and green go का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंकुरित चने का चित्र बनाएँ तो उसमें स्प्राउटेड सीड आपने बनाना है और।